करोना कट्टिडिकै देशरास्तानी डिली लो लागडोन मरो सारी पोड़गीं चारो इनेला पदिहेड वरकु लागडोन पोड़गी स्थुन्ने ट्रू डिली सीयम केश्वाल तेल पारो लागडोन सत्पलतालो इस्थुन्दनी पास्टिविटी रेट कुड़ा उपए दिनुँची इर्वाई मुड़शातान के तग्गिन दनारो अट यूपी लोग कुड़ा इनेला पदिहेड वरकु लागडोन पोड़गीं चारो यह सो रहे हैं, अस्पतालों की जरूर पढ़ रही है, आईसीओ की जरूर पढ़ रही है, काफी ज़्यादा लोगों की मौत भी हो रही है तो 20 अप्रेल को मजबूरी में हमें दिल्ली में लॉकडाउन लगाना पड़ा था केसिज लगातार बढ़ते जा रहे थे, लगातार बढ़ते जा रहे थे लॉकडाउन लगाने की वज़े से और भी अन्ने कई कारणों की वज़े से 26 अप्रेल को आके 35% पॉजिटिविटी रेट बढ़ गया था, 35% बहुत जादा होता है, मतलब 100 लोगों का अगर हम टेस्ट करते थे तो 35 लोग उसमें पॉजिटिव निकलते थे 26 अप्रेल के बाद से, चूकि लॉकडाउन लगाया था, एक तरह से थोड़ी सी चेन तूटनी चालो हुई थी, इसकी करोना की, 26 अप्रेल के बाद से धीरे धीरे केसे कम होने चालो हुए और अब पिछले एक दो दिन के अंदर, तेईस परसेंट, 35% से तेईस परसेंट पॉजिटिविटी रेशो आ गया है तो केसे कम होने चालो हुए हैं दिल्ली के अंदर, इसमें आप सब लोगों का बहुत ज़्यादा सहयोग रहा, दिल्ली के लोगों ने जम के सहयोग किया आप लोगों ने लॉगडाउन का पूरी तरह से पालन किया और ये हम सब लोगों की अपने परिवार की जिन्दगी और उनके स्वास्थे की बात है हम किसी पे कोई भी किसी पे एहसान नहीं करा, हम सब के अपने लोगों के स्वास्थे की और जिन्दगी की बात है इस lockdown के period को हमने संसाधन health infrastructure को और मजबूत करने के लिए इस्तिमाल किया कई जगे नए oxygen beds तयार किये गए सबसे बड़ी दिक्कत दिल्ली में oxygen की आई है normal time में जितनी oxygen चाहिए होती है अस्पतालों में उससे कई गुना oxygen की जूरत पढ़ने लगी क्योंकि अब जितने भी मरीज आते थे करोना में उन सबको oxygen की जूरत थी तो कई गुना oxygen की जूरत अचानक पढ़ने लगी पिछले कुछ दिनों में केंदर सरकार के साथ मिलके और हाई कोट और सुप्रीम कोट के आदेशों से केंदर सरकार के सहयोग से अब oxygen की स्थिती दिल्ली के अंदर काफी सुधरी है पिछले कई दिनों में पिछले कुछ दिनों में अब इस तरह की बातें सुनने को नहीं मिलती की इस अस्पताल में दो घंटे की oxygen रह गई उस अस्पताल में आदे घंटे की oxygen रह गई यहाँ पर कैसी की oxygen से मौत हो सकती है अब इस तरह की बातें सुनने को नहीं मिल रही है तो इस lockdown के period को हमने अपने सिस्टम को भी सुधारने में काफी मदद काफी प्रयास किये पिछले कुछ दिनों से वैक्सिन को भी बड़ी तेजी के साथ vaccination का कारेकरम शुरूर किया गया है आप मैंसे जितने लोगों ने वैक्सिन लगवाया उन्होंने देखा होगा कि दिल्ली सरकार ने जो स्कूलों में इंतिजाम किये हैं वो कितने शांदार इंतिजाम किये हैं सब लोग इसकी तारीफ कर रहे हैं सब लोगों को अच्छा लग रहा है हमारी यूवा बढ़ चड़के वैक्सिन लगवा रहे हैं यहां तक कि दिल्ली के आसपास के इलाकों से भी लोग दिल्ली में आखे वैक्सिन लगवा रहे हैं वैक्सिन के स्टॉक की कमी है इसमें हमने केंदर सरकार से सहयोग मांगा है मुझे पूरी उम्मीद है जैसे केंदर सरकार अन्य बातों पे भी सहयोग करती रही है इसमें भी हमारा पूरा सहयोग करेगी पिछले कुछ दिनों में सब लोगों से मेरी बात हुई है व्यपारियों से, महिलाओं से, युवाओं से अलग-अलग किसम किसम के लोगों से बात हुई है और सबका ये मानना है कि करोना के केस कम तो हुए है लेकिन अभी भी बहुत हैं 23 परसेंट अभी भी संक्रम अंदर है अभी ढिलाई नहीं दी जा सकती है अभी समय नहीं आया है ढिलाई देने का तो सबका यह मानना है कि अभी lockdown को और extend करने की जरूरत है अभी और इस कड़ाई को अभी थोड़े दिन और बरकरार रखने की जरूरत है यह तो अभी जो हमने हासिल किया वो भी खतम हो जाएगा और जैसा मैंने कहा कि यह इतना मुश्किल दौर है यह वली वेव इतनी खतरनाक है इतने लोगों की मौत हो रही है तो जान है अगर जिन्दगी बचेगी तो बाद में और बहुत कुछ कर लेंगे जिन्दगी में सबसे पहले इस टाइम जिन्दगी बचाना है तो इसलिए सर सीड़ बैक के अधार पे अब सब लोगों की इसके अधार पे मजबूरी वश अभी एक हफ्ते का लॉगडाउन और बढ़ाया जा रहा है कल सुबह पांच बजे ये लॉगडाउन खतम होना था लेकिन अब ये अगले सोंवार को पांच वेजे तक के सुबह पांच वेजे इसको लॉगडाउन को सक्त किया जाएगा उतना तेजी से हम सब लोग कोरोना पे काभू पाएंगे मेरी आप सबसे निवीदन है जिस तरह से अभी तक आप लोगों ने सरकार का साथ दिया जिस तरह से अभी तक आप लोगों ने पूरा लॉगडाउन का पानन किया इस तर आने वाले समय में भी